दोस्तों, मेरा नाम Shahnawaz है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Lockdown खत्म होने के बाद में बहुत सारी दुकानें ओपन हो जाएगी, बहुत सारे मॉल्स ओपन हो जाएंगे, बहुत सारे शॉपिंग सेंटर्स ओपन हो जाएंगे। तो स्पेशली जो लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं उन्हें क्या-क्या चीज़ों का प्रिकॉशन लेना होगा ताकि वो कोरोना वायरस से बचे रह सके। तो दोस्तों, वीडियो करने तक ही ज़रूर देखना। अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगती है तो ही आप इसे लाइक करें, शेयर करें। जो भी आपका क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें। चैनल को ज़रूर SCBRIBE करें। चलिए दोस्तों, फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि हमने पहले बात की कि आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं प्रिकॉशंस के बारे में, स्पेशली वो लोगों के लिए जो लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं। तो उनके लिए सबसे पहला प्रिकॉशन आता है घर से बाहर निकलने से पहले का। अब इसमें सबसे पहला प्रिकॉशन आता है कि उन्हें घर से बाहर निकलने से पहले अपने बॉडी के टेम्परेचर को चेक कर लेना है। अगर उनकी बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा है तो उन्हें घर के बाहर नहीं निकलना है, काम पे नहीं जाना है, उन्हें अपने घर के अंदर ही सेफ रहना है। दूसरा प्रिकॉशन आता है दोस्तों कि जो भी रिटेल के ऊपर काम करते हैं उन्हें साफ़ सुथरे कपड़े पहनने हैं डेली, यानी कि उन्हें डेली वॉश किए हुए कपड़े ही पहनने हैं। कल के कपड़े को आज फिर से पहनना नहीं है बिना धोए। तीसरा प्रिकॉशन ये आता है कि जो भी लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं उन्हें अपना खुद का लंच और स्नैक्स बॉक्स लेके जाना है। उन्हें ये प्रिकॉशन लेना होगा कि उन्हें बाहर का कुछ भी नहीं खाना है, ना ही किसी फ्रेंड के ना किसी कलीग के लंच बॉक्स को शेयर करना है साथ में। चौथा प्रिकॉशन ये है कि जो भी लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं उन्हें अपने घर से खुद की वाटर बॉटल्स और कटलरीज को लेके जाना है। पांचवा प्रिकॉशन ये है कि जो भी लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं उन्हें हंड्रेड परसेंट मास्क कंपलसरी पहनना ही पहनना होगा। जो भी मास्क वो पहनेंगे वो पूरा का पूरा क्लीन होना चाहिए और डिसइंफेक्टेड होना चाहिए। छठा प्रिकॉशन ये है कि जो भी लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं उन्हें हैंड ग्लव्स पहनना होगा। सातवां प्रिकॉशन ये आता है कि जो भी लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं उन्हें अपने साथ में एक पॉकेट सैनिटाइजर को रखना होगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि जो भी लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं उन्हें अपने घर से लेकर अपने रिटेल आउटलेट तक पहुंचने के लिए क्या-क्या चीज़ों को ध्यान में रखना होगा। अब दोस्तों इसके अंदर सबसे पहली चीज़ ये आती है कि जो भी लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं वो अपनी खुद की व्हीकल से ही ट्रैवल करें। स्पेशली अगर किसी के पास टू व्हीलर है तो उसे ये ध्यान में रखना है कि उसे अकेले ही ट्रैवल करना है, वो अपनी राइड को किसी के साथ में भी शेयर ना करे। अगर किसी के पास कार है और वो कार से ट्रैवल करना चाहता है तो उसे ध्यान में रखना होगा कि जो भी दूसरा पैसेंजर होगा वो रियर सीट पे ही बैठे, ना कि फ्रंट सीट पे। चौथा प्रिकॉशन ये है कि जो भी बंदा अपनी खुद की व्हीकल से ट्रैवल करके आता है उसे टच पॉइंट्स को बार-बार सैनिटाइज करना होगा, जैसे कि हैंडल्स को, जैसे कि सीट्स को, ताकि वो कोरोना वायरस से बचा रह सके। पांचवा प्रिकॉशन वो लोगों के लिए है जिनके पास खुद का व्हीकल नहीं है और वो लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यूज़ करते हैं। ऐसे लोगों को सबसे ज़्यादा फोकस करना होगा सोशल डिस्टेंसिंग के ऊपर, यानी कि ट्रैवलिंग के समय एक दूसरे के साथ में कम से कम दूरी बना के रखें। इसके अलावा अपने फेस को मास्क से कवर करके रखें, बार-बार अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहे।
और जितना हो सके उतना अवॉइड करें अपने फेस को, अपनी आंखों को अपने हाथों से टच करना। अब ट्रैवलिंग करने के बाद में जैसे ही कोई बंदा अपने वर्क प्लेस के ऊपर पहुंचता है तो उसे क्या चीज़ें करनी चाहिए उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। इसमें सबसे पहली चीज़ आती है कि अपने वर्क प्लेस पे पहुंचने के बाद में आपको अपने हाथों को और अपने फेस को अच्छी तरीके से धोना है। इसके बाद में क्लीन और कंफर्टेबल मास्क को अपने फेस के ऊपर पहनना है। अब दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि काम करते समय आपको किन किन चीज़ों को ध्यान में रखना होगा। इसके अंदर सबसे पहली चीज़ आती है कि आपको अपने मास्क को पहने रहना है। दूसरी चीज़, आपको अपने हाथों को सैनिटाइज़ करना है किसी भी प्रोडक्ट को छूने से पहले। अगर आपके पास सैनिटाइज़र नहीं है तो आपको ये प्रैक्टिस करनी होगी कि आपको अपने हाथों को बार बार साबुन से धोना होगा। बिना अपने हाथों को अच्छी तरह से धोए आपको अपने फेस को हाथ नहीं लगाना है। अगर आप किसी भी कस्टमर के साथ में बात कर रहे हो तो आपको कम से कम दो मीटर के डिस्टेंस को मेंटेन रखना होगा, यानी कि आपको सोशल डिस्टेंसिंग को हंड्रेड परसेंट फॉलो करना होगा। इसके अलावा अगर आप कस्टमर से पेमेंट लेते हो तो आपको कैश को अवॉइड करना है, फाइनेंस को अवॉइड करना है, जितना हो सके उतना ऑनलाइन पेमेंट के ऊपर फोकस करना है। अब दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि जो भी लोग रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करते हैं वो दिन भर का काम करने के बाद में जैसे ही अपने घर में पहुंचते हैं तो उनको घर में पहुंचने के बाद में क्या-क्या चीज़ों को ध्यान में रखना होगा। इसके अंदर सबसे पहली चीज़ आती है कि जो भी बंदा रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करता है, जैसे ही वो अपने घर पे पहुंचता है उसे अपने शूज़ को घर के बाहर ही रखना है। दूसरी चीज़, उस बंदे को अपने हाथों को और अपने बिलोंगिंग्स को अच्छी तरह से सैनिटाइज करना होगा। तीसरी चीज़, घर पे पहुंचने के बाद में उसे इमीडिएटली शावर लेना होगा। चौथी चीज़, जो भी कपड़े उसने पहने थे उसे तुरंत लॉन्ड्री में देना होगा। पांचवी चीज़, उसे अपने मास्क को वॉश करना है और उसे डिसइनफेक्ट करना है। तो दोस्तों अगर आपका कोई भी कलीग, फ्रेंड या फैमिली मेम्बर रिटेल आउटलेट के ऊपर काम करता है तो ये वीडियो उसके साथ में ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, शेयर करें, जो भी क्वेश्चन होगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे।